बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट स्वामी ओम को लेकर एक बुरी खबर सामने आई है। बुधवार की सुबह swami om का निधन हो गया है। वह बीते कुछ महीनों से बीमार थे। उन्हें तीन महीने पहले कोरोना हुआ था, जिसके बाद उनका एम्स में इलाज चल रहा था। अब कुछ देर पहले ही उन्होंने अपने निवास एनसीआर के लोनी स्थित डिएलएफ अंकुर विहार में अंतिम सांस ली है। सनसनी ऑफ़ इंडिया से हुई बातचीत में उनके दोस्त मुकेश जैन के बेटे अर्जुन जैन ने यह जानकारी देते हुए बताया कि 15 दिन पहले उन्हें पैरालिसिस हुआ था, जिसके बाद से उनकी हालत बिगड़ गई और कुछ देर पहले ही उनका निधन हो गया। अर्जुन जैन ने कहा, स्वामी ओम बीते कुछ महीनों से बीमार चल रहे थे। उन्हें कोरोना ठीक होने के बाद भी कमजोरी के कारण चलने फिरने में काफी परेशानी हो रही थी, जिसके बाद उन्हें आधे शरीर में पैरालिसिस भी हो गया था। पंद्रह दिन पहले लकवा लगने के कारण उनकी हालत बिगड़ गई। आज सुबह यानी बुधवार तीन फरवरी को उन्होंने अंतिम सांस ली। उनका अंतिम संस्कार निगम बोध घाट दिल्ली पर दोपहर डेढ़ बजे बजे किया गया। आपको याद दिला दें कि साल 2017 में निजता जैसे गंभीर मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने 24 अगस्त 2017 को बिग बॉस से चर्चित हुए स्वामी ओम पर सुप्रीम कोर्ट ने 10 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया था। दरअसल स्वामी ओम ने याचिका में कहा था कि हाई कोर्ट और सुप्रीम में जजों की नियुक्ति करते समय सीजेआई से सिफारिश क्यों ली जाती है। इसी पर सीजेआई खेहर और जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की बेंच के सामने ये केस आया तो कोर्ट ने कहा कि ये पब्लिसिटी स्टंट है। लेकिन स्वामी ओम ने इस पर जवाब दिया था कि वो बिग बॉस के जरिए पहले ही बहुत पब्लिसिटी पा चुके हैं। इस मामले में बीते साल कोर्ट ने उन्हें जुर्माने के 10 लाख की जगह आठ हफ्ते में 5 लाख रुपए जमा करवाने कहा था। सनसनी ऑफ़ इंडिया टीम प्राइम से जुड़े वीडियो देखने के लिए हमारे SANSANI of India YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।